सीएम डॉक्टर mohan yadav क्या कुछ कह रहे हैं, सुनाते हैं।
उनका अपना बाल्यकाल का दक्षिण भारत में उनका बिताया हुआ समय और बाद के काल में जब बीमारी की अवस्था से निकल करके नए जन्म के नाते से 6 वर्ष की कठिन बीमारी की उस कठिन दौर के बाद और उस बीमारी में भी उनने स्वर साधना के माध्यम से कबीर का, मालवा का, रामचरितमानस का, लोक संगीत का, इधर उत्तर भारत का भी जो उनने अपने आप में एक तरह से उस में भी डूब करके उसको जो ऊंचाइयों तक पहुंचाया है, वाकई ये अद्भुत उनका एक तरह से ये मैं मान के चलता हूँ कि ये भी गंधर्वराज की बात करें, गंधर्वराज आया होगा जिस नाते से उनने अपने स्वर के माध्यम से अमिट रचनाओं की एक के बाद एक जो ऊंचाइयां दी है और जिस प्रकार से उनका अपना पूरा जीवन, यद्यपि 1992 में चले गए, लेकिन ऐसा लगता है कि अभी गए कहाँ हैं, हमारे बीच ही तो है, कहाँ जा रहे हैं हमारे बीच, हमको छोड़ के कोई जा सकते? इतनी श्रद्धा से लोग आज भी उनको स्मरण करते हैं और ये होता ही है। कोई कोई जीवन में लता मंगेशकर, कुमार गंधर्व ऐसे ही तो नहीं होते, उनका अपना आधार होता है, उनका अपना व्यक्तित्व होता है। तो मैं आज के इस अवसर पर अपनी ओर से इस पूरे कार्यक्रम के लिए भी आयोजकों को आभार मानता हूं कि आपने मुझे बुलाया और मैं अपनी ओर से आपका पुनः एक बार वंदन करता हूं, अभिनंदन करता हूं। और ये शताब्दी में अभी आपने अपने स्तर पे कर लिया, आप इस सरकार के लेवल पे भी आप मेरे से इस संबंध में कोई मदद चाहेंगी तो मध्य प्रदेश सरकार की ओर से भी मैं इस पूरे आयोजन में सरकार को भी भागीदार बनाना चाहूंगा। निश्चित रूप से मेरी अपनी ओर से एक पूरे आयोजन के लिए आपको बधाई, बहुत बहुत धन्यवाद।
और इसी के साथ खबरों में फिलहाल इतना ही।
खबर लगातार जारी है। नमस्कार।